असलाम लेकुम्, we will be continuing chapter no.3 periodic table and periodicity of properties इस वीडियो में we will be covering section no.C, detailed answers सबसे फ़रा कोच्चन है, discuss in detail the long form of period table जो long form of period table है, जो modern period table जिसको कहते हैं उसके बार में discuss करना in detail में the long form of period table is also known as modern period table comprising seven periods and 18 groups जो long form of period table है, उसके बार 17 fields and 18 groups होते हैं आसरे पहलाई पीरिट्स पैरे श्रस जो पिरेट्स में जो पैला बीरिटे हैं उसके छोटा होता नुजा सबसे औँध कर्ण सबसे बार होता है और देनोजा डो lot g 3rd period भी छोटा होता है 2nd period के तरह उसके अंदर भी 8 elements मुझेद होते है 4th period लंबा होता है इस long period के लाता है उसके अंदर 18 elements होते है 5th period भी long period होता है 4th period के तरह उसके अंदर भी 18 elements होते है 6th period सबसे बढ़ा होता है उसके अंदर 32 elements होते है 7th period incomplete होता है क्योंकि अभी जो new elements हम discover जो discover होते जा रहे हैं उनको हम इसके अंदर include करते जा रहे हैं इसकी एक simple series होती जो अलग से 14 elements की अलग से लिखी भी होती है और उसको हम लोग actinate series कहते हैं अब आते हैं group के अंदर group हमारे पास 8 groups होते हैं हमारे पास क्योंकि इस group का जो पहला element है वो lithium है और इन सब के पास एक ही electron होता है अपने last shell के अंदर group 2 alkaline earth metals कहलाता है और इसको beryllium family भी कहते हैं क्योंकि सबसे पहला element beryllium होता है और क्योंकि ये group 2 में है तो इसका मतलब है इनके valence shell के अंदर 2 electrons होंगे group 3 को boron family कहते हैं क्योंकि पहले element boron है और इनके valence electron shell में आखरी shell में 3 electrons होता है group 4 A को carbon family कहते हैं क्योंकि first element carbon है और इनके आखरी shell के अंदर valence shell के अंदर 4 electrons होते हैं पिर आता है group 5 group 5 A को nitrogen family कहते हैं क्योंकि first element nitrogen है और इनके last shell के अंदर वेलन्स शेल ऐंदर 5 electron होते हैं Group 6 A उसको oxygen family कहते है क्योंके पहले element oxygen है और इनके वेलन्स शेल आफरी शेल के अदर 6 electron होते है Group 7 A halogen family कहलाती है और इनके जो फिर्स element है वो fluorine है और इनके वेलन्स shill के अंदर 7 electron होते है Group 8 A Inert या Noble increases कहलाते है इननर्ट मतलब जो रियक्ट ना करता हो, नोबिल जो जिसको किसी की जववत ना हो, जो शाही खांदन के इनको इसलिए का जाता है क्योंकि उनको अक्टेट होता है, वो पूरी होती है, इनको बॉंड्विंग जववत करके अपनी स्टेबिलिटी बनाने की जववत नहीं इसलिए के बीच में एक ग्रूप होता है, या ग्रूप 1B से लेकर ग्रूप 8B तक उनको ट्रांजिशन एलिमेंट कहते हैं हम लोग, सारे ट्रांजिशन एलिमेंट्स मेटल्स होते हैं, और क्योंकि इन जो बैलेंसी होती है, वो डिफर कर दिए होती है, तो इसी वजा से इ प्रियूप 2.0List did a Markation of the Period table into s,p,d and f blocks. unsa,p,d, and,f blocks निया बने ही कहुंसे एलिमेंट्स स box में आता है, कहुंसे प,d, में आते हैं उन ग्रूप को में बताना है कि कौन से ग्रूप कौन से ब्लॉक में बिलॉंग करते हैं वो group 2A के elements जो हैं वो S block में belong करते हैं किसे उनकी जो आखरी electron है वो S orbital में होता है यानि कि अगर आप इनकी electronic configuration करेंगे तो जो आखरी जो electron के आप arrangement करेंगे तो वो उनके S shell में आप S subshell के अंदर आप दिखेंगे फिर आता है P block यानि कि उनकी आखरी electron P subshell के अंदर है यानि जब उनकी electronic configuration करेंगे तो वो आखरी जो electron होगा वो P subshell में आ रहा होगा तो वो जो elements होते हैं वो group 3A से लेकर group 8A तक आते हैं उसकी बादा है D block, D block में जो आखरी element जो उनकी elements होते हैं उनकी आखरी electron D orbital में या D subshell में होते हैं यानि जो आप उनकी electronic configuration लिखेंगे तो आखर में वो D में end हो रहा होगा तो यह जो outer transition elements होते हैं यानि कि जो period table के बीच में लिखे वे होते हैं transition metals उनको हम लोग D block में include करते हैं क्योंकि उनकी जो electronic configuration है वो D पे end कर रही होती है फिर F block आता है F block क्यानि के इनकी आखरी electron है वो F subshell के अंदर है electron configuration में वो F पे जाके खतम होता है और इसके अंदर lengthnides और actinides है यानि आपको यह जो pink color के नजर आ रहा है बीच में यह transition elements है और यह नीचे वाले भी transition elements है तो lengthnides और actinides यह दोनों F block में आते हैं बाकि जो को सिंत्री है identify the electronic configuration of the following elements यानि कि इनके में electronic configuration लिखनी है sodium की, calcium की, fluorine की and silicon की electronic configuration के लिए आप लोगों सबसे पहले इस तरह से त्यार करना होगा ताकि आप लोगों को पता से ले किस order में आप लोगों को लिखना है फिर आपको असानी होगी वरना आप लोग जो ordering दे रहे होंगे elements को वह गल्स में आप गल्ती करेंगे फिर तो हमारा पास है पैसाब से पहले sodium, sodium के पास होते है 11 इसका atomic number that is 11 तो यह देखें इसका 11 electrons है यानि 2 plus 2 plus 6 10 plus 1 11 होगे आपके electrons, calcium का जो atomic number है that is 20 तो आप इसका पावर्स यानि number of electrons का उनका सकते है यानि 2 plus 2 is 4, 4 plus 6 is 10, 10 plus 2 is 12, 12 plus 6 is 18, 18 plus 2 is 20 fluorine का है 9 atomic number so उसके addition कर लेतने है 2 plus 2 is 4, 4 plus 5 is 9 यानि 9 electrons हो गए silicon का atomic number is 14, 2 plus 2 is 4, 4 plus 6 is 10, 10 plus 2 is 12, 12 plus 2 is 14 तो यह आप लोगों का electronic configuration है जो आपको orbitals के साथ and simple सिफ electrons के number देखें पताने होते हैं फिर आता है question number 4, determine the location of families on the predictable इसमें बस ही बताने है कि कौन सी फैमिली कौन सी जगा पर मुझूद होता है प्रेटेबल में महाँ पास 9 families है lithium family होता है group 1, beryllium family होता है group 2, boron family होता है group 3 a, carbon family होता है group 4 a, nitrogen family होता है group 5 a, oxygen family होते है group 6 a, halogen family होती है group 7 a, group 8 a होते है inert in noble gases और 1b से लेकर 8b ते हम कहते हैं transition element question number 5, discuss that mandative spiritic law provides a base for the modern periodic table मता हमें यह proof करना है एक तरीके से किस तरीके से mandative ने जहमें periodic law दिया था किस तरीके से वह अभी जहाँ पास प्रेटेवल मुझूद है उसकी बुनियाद बनी अब mandative spirit table में जो उसने law दिया था बेसीकलि उसने क्या गया था उसने new land के law को और new land of octave को और dobabriner के law को उसने combine किया था उसने door bewrainer के साफसे उन्होंने यह कहा था कि या दोब्राइनिक के साफसे हनोने mathematically उन्हने foundation तियार किया था हमारे लिए इसके वाजासे उन्होंने elements को उन्होंने क्या किया फिर ascending order में atomic masses को रखा और फिर जो missing atomic masses हो रहे थे elements हो रहे थे वो उन्होंने law of octave जो new line ने देता उनके तुन उन्होंने gaps छोड़े थे उसमें क्या हुआ था उन्होंने ये बताया थे मैंग इस पुरोड़ी सी दिखाई थी कि उन्होंने बताया थे elements की जो बुनियाद हैं जो इनके arrangement है वो उनके properties की बुनियादों से match कर रहे हैं उनकी properties से match कर दी है और पर क्या हो रहा है कि उन्होंने gaps छोड़ दिये थे क्योंकि उनकी properties जो है वो match नहीं कर रही तो उस number के साफ से तो वो gaps हमें एक तरह एक सा idea दे रहा था किस तरीके सम new elements को discover कर सकते हैं पिर उन्होंने classification का idea दिया कि मैटर्स और नॉन मैटर्स की अलगले groups हो सकते हैं उनकी एक specific arrangement है और पिर उन्होंने पहले बताया कि elements की जो properties है वो atomic masses पर बेस करती हैं जिसके आसे उन्होंने पूरा अपना प्रेटेबल atomic masses पर रखा जिसकी collection of course बाद में हुई के properties जो है वो atomic number पर टेपैन करता है atomic mass पैनि बट स्टिल जो भी discoveries में दी थी वो त्नमाम उसकी discoveries और उससे पहले discoveries हुई थी उन सब को combine करते हुए में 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 बुनिया दी थी modern periodic table की कुर्से नमल 6 explain how shielding effect influence the periodic trends shielding effect किस तरीके से periodic trends को affect करता है अब shielding effect होता क्या है shielding effect होता यह है कि जो nucleus के अंदर proton मुझूद होता है और electron revolve कर रहा होता है वो आपस में एक दूसरे को attract कर रहे होते हैं जिसके वजासे electrons जहें वो अपने orbit से बहार नहीं निकल रहा होता यानि कि जो electron होता है bonding के वक दूसरे electron दूसरे atom चला जाता है तो वो अगर proton की जो पावर है neutron की जो पावर है वो कम होती है तो असानी सा हम electron निकाल पाते है एक atom से तो जी effect होता है वो basically जा होता है कि nucleus का कितनी power है कि वो electron को अपने जगह पे उसको maintain रख सके उस जगह पे तो उस reduction of power को उस nuclear के attention को हम लोग कहते है shielding effect अब जितनी जादा shielding effect होगी आपके पास shielding electrons होंगे तो उसका मतलब क्या है कि आपके पास force कम होगी क्यों क्योंकि अगर electrons जादा है तो उसको handle करने में जादा उसको energy की ज़रूबत होगी तो of course अगर आपके पास electron जादा है तो आपके force कम होगी या वह आपस में distribute जादा हो रहे होंगे तो उसका मतलब क्या है कि अगर shielding effect जादा है तो electron negativity कम होगी electron affinity भी कम होगी, ionization भी कम होगी और इसी तरीके से अगर shielding effect जादा है तो उसका मतलब है कि atomic radius जहें बहुत जादा है क्योंकि यानि कि उसका जो atom का size है वो बहुत जादा है इसके वजाद से shielding effect की भी जो power होगी वो जादा होगी और इस तरीके से chapter number 3 के आपके detailed questions complete हो चुके है लाँ आफिस